अस्सलाम वालेकुम everyone, once again welcome to my channel. I hope कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और रमज़ान को अच्छी तरह से इंजॉय कर रहे होंगे, खूब ही बातें कर रहे होंगे और ईद की तैयारियां भी ज़ोरों शोर से होंगी। तो ईद की तैयारियों को लेकर ही ना आज मैं आप लोगों के साथ एक प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करूंगी। एक्चुअली इस प्रोडक्ट ने ना मुझे बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट दी है, क्योंकि ये मेरा वो ब्रांड है जो मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ और इनके प्रोडक्ट पर ना मैं आंख बंद कर कर यकीन कर सकती थी, अब नहीं कर सकती क्योंकि इतनी ज़्यादा मुझे डिसअपॉइंटमेंट हुई है इस प्रोडक्ट से। तो मैंने सोचा कि चलें मैं आप लोगों के साथ भी ना इसका रिव्यू शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले तो आप लोगों ने ना बैकग्राउंड की जो लाइट्स है ना उसको थोड़ा सा इग्नोर करना है, क्योंकि ये मैं नाइट टाइम में शूट कर रही थी और फिर इस वजह से इस तरह की लाइट्स आ रही थी। कुछ सेटअप भी न्यू था तो वो थोड़ा बहुत ना आप लोग एडजस्ट कर लीजिएगा, वॉइस ओवर पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा। तो जी आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू आप लोगों के साथ करने वाली हूँ वो है रिवाज यूके का two way cake foundation. To be very honest, Rivaj ऐसा ब्रांड है जो मेरा मोस्ट फेवरेट था और मुझे इसकी हर प्रोडक्ट ही बहुत अच्छी लगती थी, चाहे वो इसका फेस वॉश हो, इसका सन ब्लॉक हो, इसका मस्कारा हो या फिर इसका फेस फेस पैक या face powder वगैरह। लेकिन ये इतना कोई घटिया प्रोडक्ट है कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती। ये शायद ऐसा हो सकता है कि ये मेरी स्किन पे सूट ना किया हो। मैंने इसको भी टेस्ट किया, मैंने तीन चार डिफरेंट स्किन टाइप्स पे इसको अप्लाई किया और उसी सेम पर उसने वही रिज़ल्ट दिए। इतना कोई घटिया फाउंडेशन है इनका ये। इस पर लिखा हुआ है कि ये ऑयल फ्री है, लेकिन जैसे ही मैंने इसको अप्लाई किया, हालांकि जिस तरह से बेस बनाते हैं मैंने वैसे ही बनाई। मैंने पहले टोनर और फिर मॉइस्चराइज़र, प्राइमर, मॉइस्चराइज़र और फिर ये लगाया, तो फिर भी मेरी बेस बिल्कुल टिक ही नहीं रही थी। मैंने इसको ड्राई फॉर्म में भी यूज़ किया और वेट फॉर्म में भी, वेट स्पंज के साथ भी इसको अप्लाई करने की कोशिश की, लेकिन ये नहीं मेरे किसी काम का नहीं है। तो मैंने सोचा कि चलें जब मेरे साथ ऐसा हुआ है तो मैं आप लोगों के साथ भी इसका रिव्यू शेयर करती हूँ। तो इसकी पैकेजिंग की अगर बात की जाए ना तो पैकेजिंग इसकी बहुत ही कमाल थी, बहुत अच्छी इसकी पैकेजिंग थी। लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों को बार बार दिखा रही थी, कैमरे में दिखाने की कोशिश कर रही थी कि ये कितना कोई घटिया है और बहुत ही मुझे तो इसका बिल्कुल नहीं अच्छी लगी ये चीज़। और मैं इसे जैसे ही लगा रही थी वहीं पर एक बहुत बड़ा सा ना पैच बना देता था, एक ड्राइनेस पैच बना देता था। हालांकि मेरे पास बहुत सारे कॉम्पैक्ट पाउडर्स हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे ब्रांड्स के, लो ब्रांड के भी मैंने रखे हुए हैं। वो और बात है कि वो मैं किसी को देने के तौर पर यूज़ <laughs> करती हूँ।
I am sorry to say but आप मुझे इस बात से जज नहीं करना कि मैं ख़ुद तो सही चीज़ें यूज़ कर रही हूँ, लेकिन दूसरों को मैं घटिया चीज़ें दे रही हूँ। ये सिर्फ मैंने मजाक में कहा था, या शायद अपना मूड अच्छा करने के लिए, क्योंकि जो मेरे टाइम और पैसे रिवाज वालों ने इस चीज़ पर ज़ाया किए हैं ना, वो मैं नहीं, इनको मैं कभी इस चीज़ के लिए माफ़ नहीं करूँगी कि इन्होंने मेरे साथ किया क्या था। हालांकि इनका जो है ना रिवाज यूके का सनब्लॉक, वो मेरा फेवरेट है, उसका रिव्यू भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, उसका लिंक भी मैं आई बटन पर लगाऊंगी, आप लोग जाकर उसका रिव्यू भी चेक कीजिएगा। और फिर रिवाज का जो है आजकल मेरा मोस्ट फेवरेट है इनका मस्कारा, जो कि बहुत अच्छा है, waterproof है, उसका रिव्यू भी ना मैं इंशाल्लाह अपनी अपकमिंग वीडियो में ना ट्राई करूँगी, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। लेकिन जो इनका है ना ये, इसने मुझे बहुत डिसअपॉइंट किया है। यहाँ पर मैं आप लोगों को शो करा रही थी कि मैं अपनी अपकमिंग वीडियोस में ना कुछ जो है वो मेबलिन के प्रोडक्ट का रिव्यू करूँगी। और ये मैंने एक पैक लिया था, मेकअप स्पॉन्ज पाउडर पफ है, ये काफ़ी अच्छे हैं, इसमें कंसीलर के लिए है और ब्यूटी ब्लेंडर्स हैं, ये सारा बहुत अच्छा था। अच्छा, अब चलते हैं इसकी प्राइस की तरफ। रिवाज यूके की अगर प्राइस की बात करें तो ये थाउजेंड से ट्वेल्व हंड्रेड की रेंज में ना आपको इजीली मिल जाएगा। और, और जो रिवाज यूके की मेन वेबसाइट है ना, वहाँ पर तो मोस्टली डिस्काउंट चल रहे होते हैं, आप लोग वहाँ से इसको ले लीजिएगा, लेकिन अपनी स्किन के अकॉर्डिंग लीजिएगा। हो सकता है ये मेरी या मेरी सिस्टर, मेरी मदर या फिर मेरी फ्रेंड्स की स्किन पे सूट ना करे, लेकिन आप लोगों की स्किन पे कर जाए। बाकी अगर रेटिंग की बात की जाए तो मैं इसे टेन में से दूंगी सिर्फ और सिर्फ थ्री पॉइंट्स। वो थ्री पॉइंट्स भी इनकी पैकेजिंग को लेकर कि इनकी पैकेजिंग अच्छी है, अंदर जो है प्रोडक्ट वो तो बिल्कुल वेस्ट है, वो हमारे किसी काम का नहीं है प्रोडक्ट। हाँ, अगर किसी को चाहिए तो मुझे <laughs> कमेंट्स में बताना, मैं आप लोगों को ये फ्री में प्रोडक्ट दूंगी, क्योंकि मुझे ये इससे ज़्यादा ना रिवाज वालों की मैं कर नहीं सकती थी, वरना मैं इससे ज़्यादा उनकी करती कि उन्होंने मुझे कितनी घटिया चीज़ दी है। और मैं किसी भी अपने व्यूवर को ये रिकमेंड नहीं करूँगी कि वो लोग जाकर इनका प्रोडक्ट जो है ख़ासकर ये बाय करें। हाँ, अगर आप लोगों को रिवाज अच्छा ल-, रिवाज का ब्रांड अच्छा लगता है तो आप लोग इनका मस्कारा ट्राई कर सकते हैं। आप लोग जो है वो इसका सन ब्लॉक वो बहुत अच्छा है, रिवाज यूके का ना, अ, चारकोल मास्क बहुत अच्छा है, black head white head removal mask इनका बहुत अच्छा है। इस इनके बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स भी थे, बट मे बी ये प्रोडक्ट ने ऐसा क्यों किया या फिर क्या इशू था, मे बी जहाँ से ये मैंने लिया था वो ओरिजिनल ना हो, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता कि क्योंकि ये मुल्तान की सबसे बड़ी और अच्छी थी मार्केट जहाँ से मैंने इसको लिया था, और ओरिजिनल चीज़ें ही वहाँ से मिलती हैं। काफ़ी प्रोडक्ट जो है मैं आप लोगों के साथ रिव्यू दे चुकी हूँ, वो मैं वहीं उसी सेम लोकेशन से लेती हूँ, लेकिन फिर इसके साथ ही ऐसा क्यों हुआ। फिर मैंने अपनी कुछ फ्रेंड से पूछा तो उन्होंने भी यही कहा कि मेबलिन और एक दो और ब्रांड थे, उनको मैं यहाँ पर मेंशन नहीं करूँगी। उनके product as compare to Rivaj उनके प्रोडक्ट ज़्यादा बेहतर हैं। तो अपनी अपकमिंग वीडियोस में ना मैं इंशाल्लाह ज़रूर आप लोगों के साथ किसी अच्छे कॉम्पैक्ट पाउडर की का रिव्यू ज़रूर शेयर करूँगी। लेकिन अगर आप लोग इसको लेना चाहते हैं तो सिर्फ़ और सिर्फ आपके पैसे वेस्ट होंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। होप्स हो कि आप लोगों को समझ लग गई होगी कि क्या लेना है और क्या नहीं। फिर मिलेंगे किसी एक न्यू वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।